दोस्तों नमस्कार, rajesh sir classes में आपका स्वागत है। आ गया वायरल पेपर 2024 हिंदी क्लास 10। तो यहाँ पर अनुक्रमांक, यहाँ नाम और ये है संकेतांक जिसे आपको अपनी कॉपी पर लिखना होगा। शुरू करते हैं वायरल पेपर 2024 हिंदी क्लास 10। वीडियो पूरा देखिए, मेरे दोस्तों को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। समय तीन घंटे पंद्रह मिनट। नोट, प्रारंभ के पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित है, यानी पंद्रह मिनट तक ध्यानपूर्वक प्रश्न पत्र को पढ़िए। सभी प्रश्न अनिवार्य हैं। इस प्रश्न पत्र को दो खंड अ तथा ब में विभाजित किया गया है। अ में बीस बहुविकल्पी प्रश्न है जिसका आंसर आपको ओ एम आर शीट पर देना है। और यदि आप एक बार गोले को रंग देंगे तो उस पर व्हाइटनर, इरेजर आदि का प्रयोग नहीं करना है। प्रश्न के अंक उसके सम्मुख अंकित है, कितने नंबर का प्रश्न उसके सामने लिख दिया गया है। खंड ब में पचास अंक के वर्णनात्मक प्रश्न हैं और सभी प्रश्नों का उत्तर एक साथ दें। प्रथम प्रश्न से प्रारंभ कीजिए तथा अंतिम प्रश्न करते जाइए। जो प्रश्न न आता उस पर समय नष्ट न कीजिए, यानी जो प्रश्न पहले आता है उसको पहले लिखिए। तो शुरू करते हैं ऑब्जेक्टिव यानी खंड अ। तो देखिए खंड अ आगे आपके सामने एमसीक्यू बहुविकल्पी वस्तुनिष्ठ प्रश्न। पहला है, शुक्ल युग का नामकरण किस विद्वान के नाम पर किया गया है? शुक्ल युग का नामकरण किस विद्वान के नाम पर किया गया है? बंशीधर शुक्ल, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, बैकुंठनाथ शुक्ल, रामचरण शुक्ल। तो सही विकल्प आपका है बी। तो ओ एम आर शीट पर जाइएगा, इसी बी वाले गोले को डॉट पेन ब्लैक हो या ब्लू हो उससे पूरा रंगिए। अगला प्रश्न है, सेवा सदन उपन्यास के लेखक। सेवा सदन उपन्यास के लेखक हैं प्रेमचंद्र, यशपाल, जयशंकर प्रसाद, जैनेन्द्र, यशपाल, प्रेमचंद, जयशंकर प्रसाद। कौन है? तो सही विकल्प है जयशंकर प्रसाद जी हैं। अगला है, शुक्ल युग के नाटककार निम्नलिखित में से कौन नहीं है? यानी शुक्ल युग के नाटककार कौन नहीं है? तो इसमें जयशंकर प्रसाद हैं, डॉक्टर राम कुमार वर्मा ये भी हैं शुक्ल युग के नाटककार, हरिकृष्ण प्रेमी ये भी हैं शुक्ल युग के नाटककार, भारतेंदु हरिश्चंद्र नहीं है। तो सही विकल्प डी है। ओएमआर शीट पर जाइए, इसी गोले को क्या करिएगा, पूरा रंगिएगा। अगला है, प्रसिद्ध आत्मकथा क्या भूलूं क्या याद करूं के लेखक।
प्रसिद्ध आत्मकथा क्या भूलूं क्या याद करूं के लेखक हरिवंश राय बच्चन, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, पांडे बेचन शर्मा उग्र, रामविलास शर्मा। हरिवंश राय बच्चन अमिताभ बच्चन के पिताजी, तो पहला विकल्प ही सही है ए, चौथा का। अगला पांचवा प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन प्रसिद्ध यात्रा साहित्यकार है? यानी वह प्रसिद्ध यात्रा साहित्यकार कौन है? जयशंकर प्रसाद, प्रेमचंद, राहुल सांकृत्यायन, हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो ये हैं राहुल सांकृत्यायन, जो कि उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ के आजमगढ़ जिले में के रहने वाले हैं। अगला है रीतिकाल के वीर रस के प्रसिद्ध कवि। रीतिकाल जिसे श्रृंगार काल भी कहता कहा जाता है, रीतिकाल के वीर रस के प्रसिद्ध कवि देव घनानंद, बिहारी भूषण, तो भूषण जी हैं। रामचंद्रिका के रचनाकार बिहारी भूषण, केशवदास, मतीराम, तो सही विकल्प है केशव दास, यानी ओ एम आर सीट पर जाना होगा। बी गोले को क्या करना होगा? ब्लैक या ब्लू पेन से पूरा रंगना होगा। अब हम आपको लेकर चल रहे हैं अगले पेज यानी तीसरे पेज पर। ये वायरल पेपर 2024 हिंदी क्लास 10, आगे आठवां प्रश्न पूरा तैयार रखिए। 2024 के बोर्ड एग्जाम में आपको अधिक से अधिक अंक ये वायरल पेपर दिलाएगा। प्री प्रवास किसकी रचना? जयशंकर प्रसाद नहीं, श्रीधर पाठक नहीं, सियाराम शरण गुप्त नहीं, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, हरिऔध इनका उपनाम है। राम की शक्ति पूजा के रचनाकार, राम की शक्ति पूजा के रचनाकार सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, महादेवी वर्मा, रामधारी सिंह दिनकर, सुमित्रा नंदन पंत। तो सही विकल्प पहला ही ए है। अब हम चलते हैं अगले प्रश्न पर। निम्नलिखित में से कौन प्रगतिवादी युग का कवि नहीं है? प्रगतिवादी यानी आज़ादी के बाद का युग को प्रगतिवादी युग कहा जाता है। नागार्जुन, त्रिलोचन, केदारनाथ अग्रवाल, भारतेंदु हरिश्चंद्र, ये छायावाद युग के लेखक हैं और ये लोग आज़ादी के बाद के हैं। अगला प्रश्न है हास्य रस का स्थायी भाव। हास्य रस का स्थायी भाव शोक नहीं भाई, शोक कहाँ से होगा, हास्य है। रास, हास, रति, उत्साह, तो सही विकल्प बी है। अगला है मनहु मानो जनहु जानो आदि वाचक शब्द किस अलंकार में प्रायः प्रयुक्त होते हैं? मनो मानो जनहु जानो यदि शब्द आ गया तो समझ जाइए कि वह उत्प्रेक्षा अलंकार। वहाँ पर कौन सा अलंकार होता है? जब किसी कविता में ये शब्द किसी वाक्य में आ जाए तो समझ जाइए वहाँ पर उत्प्रेक्षा अलंकार है। यदि मनहु मानो जनहु जानो। तो अगला प्रश्न तेरहवां, लिखकर लोहित लेख डूब गया दिनमणि आहा, व्योम सिंधु सख देख तारक बुदबुदा दे रहा है। उपयुक्त पंक्तियों में प्रयुक्त छंद, यानी इस इन पंक्तियों में कौन सा छंद है? रोला है, दोहा है, वरवय है, सोरठा है। इन पंक्तियों में जो छंद प्रयुक्त हुआ है वह क्या सोरठा है। अब हम आपको लेकर चलेंगे एक महत्वपूर्ण पेज चौथे पर और चौदहवें प्रश्न के लिए। तो देखिए आपका वह पेज, चौथा पेज, उप उपसर्ग से बना शब्द नहीं है ये, इससे यानी उप उपसर्ग यानी जो किसी शब्द के पहले बनकर एक शाब्दिक अर्थ बनाता है उसे उपसर्ग कहते हैं। उपदेश इससे मिलकर शब्द बना है। ऊपर, उपनाम, उपवन, यही नहीं बना भाई, ये ऊपर लिखा है और यहाँ उपनाम तो ये भी नहीं है, बाकी सब इसी उप से मिलकर बने हैं। दैनिक शब्द में किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ? दैनिक यानी अंत में जो किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? दिन, निक, इसमें से कोई नहीं, तो एक ये विकल्प सही है पंद्रह का। त्रिवेणी में कौन सा समास है? त्रिवेणी में यहाँ संख्या का बोध हो रहा है, तो जब यहाँ से संख्या का बोध होता है तो वहाँ द्विगु समास होता है। वहाँ कौन सा समास होता है? द्विगु समास होता है। निम्नलिखित में से गंगा का पर्यायवाची नहीं है। भागीरथी है भाई, सुर सरिता है, देव नदी है, कालिंदी नहीं। कालिंदी ये यमुना का पर्यायवाची है। तो ये भागीरथी, सुरसरिता और देव नदी गंगा का पर्यायवाची है और कालिंदी नहीं है। और यही नहीं पूछा है, गंगा का पर्यायवाची नहीं कालिंदी। इत्यादि का सही संधि विच्छेद, तो चार विकल्प दिए, ए बी सी और डी। इति धन आदि, इति धन आदि। अब अगला है उन्नीसवां, फल शब्द का तृतीया फल शब्द का तृतीया विभक्ति बहुवचन रूप है। फलम, फले, फलेन, फले, तो डी विकल्प सही है। अब यहाँ पर है हसतु धातु रूप का वचन एवं पुरुष है। द्विवचन मध्यम पुरुष, बहुवचन उत्तम पुरुष, एक वचन प्रथम पुरुष, द्विवचन प्रथम पुरुष, सी विकल्प सही है। ते हुए बीस ऑब्जेक्टिव प्रश्न। वीडियो को पूरा देखिए, मित्र दोस्तों को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब हम चल रहे हैं वर्णनात्मक प्रश्न, इसका इन सबका आंसर आपको एम आर शीट पर देना है। वर्णनात्मक प्रश्न का आपको कॉपी मिले में मिलेगी जिस पर आंसर आपको लिखना होगा। तो हम चल रहे हैं अगले पेज पर वर्णनात्मक प्रश्नों के लिए।
आपके सामने आ गया खंड ब वर्णात्मक प्रश्न। कॉपी मिलेगी आपको, उसमें अपना रोल नंबर, ये संकेत और सब कुछ डेट वोट भर देना है और आंसर उसी पर इसका देना होगा। तो देखिए छः नंबर का दो दो दो, यानी यह गद्यांश दिया गया है और इस पर आधारित प्रश्नों का आपको आंसर देना है। दो दो नंबर का है, दो नंबर का ये, दो नंबर का ये, दो नंबर का। उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए, यानी यह विश्वास पात्र मित्र से बड़ी रक्षा रहती, जिसे ऐसा मित्र मिल जाए उसे समझना चाहिए कि खजाना मिल गया। विश्वास पात्र मित्र जीवन की एक औषधि है। हमें अपने मित्रों से आशा रखनी चाहिए कि वे उत्तम संकल्पों से हमें दृढ़ करेंगे, दोषों और त्रुटियों से हमें बचाएंगे, हमारे सत्य, पवित्रता और मर्यादा के प्रेम को पुष्ट करेंगे। जब हम कुमार्ग पर पैर रखेंगे तब वे हमें सचेत करेंगे, जब हम हतोत्साहित होंगे तब वे हमें उत्साहित करेंगे। सारांश यह है कि वे हमें उत्तम, उत्तमतापूर्वक जीवन निर्वाह करने में हर प्रकार सहायता देंगे। तो ये है इसका संदर्भ लिखिएगा और रेखांकित अंश की व्याख्या करनी है। लेखक ने विश्वास पात्र मित्र की तुलना किससे और क्यों की, ये इसमें दिया गया है। आप लिख सकते हैं, तैयार रख सकते हैं, जिससे बोर्ड एग्जाम में आप अधिक से अधिक नंबर प्राप्त कर सकें। या तो ये करिए या तो देखिए यहाँ से ये करिए। स्क्रीनशॉट आप लिख सकते हैं, इसको तैयार कर सकते हैं अपने नोटबुक से, गाइड से, किताब से। तो इन प्रश्नों को तैयार रखिए। बोर्ड एग्जाम 2024 में आपको अधिक से अधिक अंक नंबर दिलाएगा। तो हम आपको लेकर चल रहे हैं अगले पेज अर्थात छठवें पेज पर। तो देखिए छठवां पेज आ गया, वहाँ गद्यांश था, यहाँ पद्यांश है। इस पर आधारित प्रश्नों का आंसर देना है। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। उधर मन न भयो दस बीस, एक होतो सो गयो श्याम संग को और उधे ईस। इंद्र शिथिल भई केशो बिनि ज्यों देह बिनु शीस। आशा लाग रहित तन श्वासा जीवहि कोटि बरीस। तुम तो सखा श्याम सुंदर के सकल जोग के ईस। सुर हमारे नंद नंदन बिन और न जगदीश। इस पर आधारित इन तीन प्रश्नों का आपको आंसर देना है। पद्यांश का संदर्भ लिखिए दो नंबर, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए दो नंबर। इंद्र शिथिल भई केशव बिन ज्यों देह बिन शीश। उपयुक्त पंक्ति में प्रयुक्त अलंकार का नाम लिखिए। तो ये करेंगे तो आपको छः नंबर प्राप्त होंगे। अथवा यदि ये नहीं कर सकते हैं तो आप अथवा में आ जाइए, ये देखिए करेंगे। विश्वत रेखा का वासी जो जीता नित हाफ हाफ कर रहता अनुराग अलौकिक, वह भी अपनी मातृभूमि पर। ध्रुववासी जो हिम तन में जी लेता कांप कांप कर, वह भी अपनी मातृभूमि पर कर देता प्राण न्यौछावर। यहाँ आपको देखिए क्या करना है, उपयुक्त पद्यांश का संदर्भ लिखिए और यहाँ विश्वत रेखा का वासी कैसा जीवन व्यतीत करता है, यह है और ये है।
ठीक है, तो स्क्रीनशॉट लेते रहिए। तीसरा प्रश्न आ गया आपका संस्कृत से, निम्नलिखित में से किसी एक संस्कृत गद्यांश का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। संदर्भ लिखेंगे दो नंबर, अनुवाद करेंगे क्या तीन नंबर, यानी कुल पाँच नंबर प्राप्त होगा। ये देखिए आपका क्या है, अथवा ये करिए अथवा देखिए हम अग-, अगले पेज पर ले चलते हैं, अथवा अगले पेज पर है तो देखिए ये करिए, यानी संदर्भ लिखना, हिंदी में अनुवाद करना पाँच नंबर का। अब देखिए आ गया यहाँ आपका निम्नलिखित में, निम्नलिखित में से किसी एक संस्कृत पद्यांश का, ये गद्यांश संस्कृत का तो पद्यांश आ गया, संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। संदर्भ देखिए यह करेंगे पाँच नंबर अथवा ये करेंगे, संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना है। अब यहाँ आ गया पांचवा, अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी का उत्तर दीजिए। जो भी पढ़ाया गया है आपको क्या खंड काव्य, क्योंकि हर जिले में अलग-अलग खंड काव्य पढ़ाए जाते हैं, तो याद रखिए आपको पता होना चाहिए। और पाँच क्या है नंबर का, तीन नंबर का है, ठीक है, एक का देना है, क का दीजिए या ख का दीजिए, तीन नंबर मिलेगा। अब देखिए जो भी है देखते स्क्रीनशॉट लेते जाइए, हम आपको बढ़ाते जाएंगे। ग घ अंग, ठीक है, यहाँ तक स्क्रीनशॉट लीजिए। इसी प्रकार के प्रश्न चौबीस में आएंगे। च घ ज, ये देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और देखिए लीजिए, और ये आ गया आपका यहाँ तक। हम आपको लेकर चलेंगे दसवें पेज पर, आप स्क्रीनशॉट लेते रहिए, तैयार करते रहिएगा। अब यहाँ देखिए क्या करना है आपको। दिए गए लेखकों में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय देते हुए उनकी एक प्रमुख रचना का उल्लेख कीजिए। जीवन परिचय लिखेंगे तीन नंबर, एक प्रमुख रचना का उल्लेख करेंगे दो नंबर, यानी पाँच नंबर उल्लेख करना है, नाम भी लिखना, थोड़ा सा उल्लेख करना, उसके बारे में बताना है आपको, यानी लेखक। अब यहाँ आ गया कवि, वही बात, जीवन परिचय लिखेंगे तीन नंबर, प्रमुख रचना का उल्लेख करना, प्रमुख रचना का नाम लिखना और उसमें क्या क्या है थोड़ा सा उल्लेख करेंगे, पाँच नंबर मिलेगा। महाकवि सूरदास, बिहारी लाल, महादेवी वर्मा, श्यामनारायण पंत, चारों में से किसी एक कवि का। अब ये हो गया आपका अपनी पाठ्य पुस्तक में से कंठस्थ कोई एक श्लोक लिखे जो इस प्रश्न पत्र में ना आया। एक श्लोक लिखना है दो नंबर का जो इस पेपर में नहीं आया है, दो नंबर का। निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों को उत्तर संस्कृत में दिए, चार दिए गए हैं, दो नंबर का, दो नंबर का, दो नंबर का, दो नंबर का, लेकिन दो ही करना है।
ठीक है, अब हम आपको लेकर चलेंगे अंतिम पेज पर। तो देखिए करना क्या है, यहाँ पर निबंध आपको लिखना है। निम्नलिखित किसी एक विषय पर निबंध लिखिए, देख सकते हैं नौ नंबर का है। विज्ञान वरदान या अपशाप, बेरोजगारी की समस्या और समाधान, जल है तो कल है, विद्यार्थी जीवन में अनुशासन का महत्व, तो 2024 के लिए महत्वपूर्ण है। नमस्कार।